नेशनल मीडिया चैनल आज तक की वरिष्ठ पत्रकार स्वेता सिंह ने कुछ चिंदी चोर और अंडू झंडू गंजेरी टाइप के पत्रकारों को केस करने की धमकी दी है और इसके साथ ही साथ उन्हें मेल पर नोटिस भी भेज दिया गया है। और आप उन पत्रकारों का नाम सुनेंगे झंडू टाइप गंजेरी टाइप लोगों का, तो हो सकता है कि आप खुशी से उछल पड़े। इसमें सबसे पहला नाम जो है वो सीमाब अख्तर का है, दूसरा नाम vikash raj का है और तीसरा नाम जो है वो वेदप्रकाश का है जो कि द एक्टिविस्ट का है। और इसके साथ ही साथ लगभग 12 से 14 लोग ऐसे हैं जैसे कि public junction वाले या ऐसे तमाम अंडू झंडू टाइप के लोग हैं जिन पर स्वेता सिंह ने मेल के जरिए नोटिस भेजा है और आगे जा करके वो उन पर एफआईआर भी कर सकते हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. दरअसल आपको बताते चले कि स्वेता सिंह जो कि आज तक की वरिष्ठ पत्रकार है, वे Bihar के पटना आई हुई थी और पटना के जेडीओ ऑफिस में वो जा रही थी। इसी दौरान सीमाब अख्तर ने उनसे कुछ सवाल पूछे थे। अब सबसे पहले हम सीमाब अख्तर का आपको परिचय दे देते हैं। सीमाब अख्तर का परिचय है कि वह एक कट्टर मुसलमान है और सबसे बड़ी बात यह है कि सुषमा स्वराज जो कि BJP की एक कद्दावर नेता थी, सह विदेश मंत्री रह चुकी थी, जब उनकी मृत्यु हुई थी तो ये सीमाब अख्तर उस समय न्यूज फॉर नेशन में पत्रकार का काम कर रहा था, नौकरी कर रहा था। और जब सुषमा स्वराज की मौत हुई थी उस दौरान इसने बहुत ही घटिया अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किया था और कट्टर जेहादी जिस टाइप के शब्दों का प्रयोग करते हैं उस टाइप का ये शब्द का प्रयोग किया था और सुषमा स्वराज की मौत पर इसने जश्न मनाया था। यानी कि आप कह सकते हैं कि ये टुकड़े गैंग का सदस्य है और यह उसी प्रकार का जिहादी मानसिकता का व्यक्ति है। अब आते हैं कि दरअसल हुआ क्या था। आपको बताते चले कि Bihar के पटना में जेडीयू ऑफिस में स्वेता सिंह जो कि आज तक की वरिष्ठ पत्रकार थी वो आई हुई थी। इसी दौरान सीमाब अख्तर की नज़र अचानक स्वेता सिंह पर पड़ जाती है और सीमाब अख्तर को फेमस होने का बहुत बड़ा एक चस्का लगा हुआ है और फेमस होने के लिए स्वेता सिंह से अच्छा मोहरा कुछ मिल नहीं सकता था। जिसके बाद सीमाब अख्तर अपने एक चिंदी चोर दोस्त को लेकर के जाता है और कैमरा लेकर के जाता है और स्वेता सिंह से बहस करने लगता है। आखिर बहस इस बात पे होती है कि स्वेता सिंह पर यह आरोप लगाया जा रहा है कि स्वेता सिंह ने जब 2000 का नोट आने वाला था और लॉन्च हुआ था उस समय आज तक की वरिष्ठ पत्रकार स्वेता सिंह ने 2000 के नोट में चीप होने की बात कही थी और इसी पर सवाल किए जाते हैं, लेकिन सवाल जो है वो मुद्दे से भटक जाता है और उसके बाद अपमानजनक टिप्पणियों का दौर शुरू हो जाता है। हम इस बात से एकदम सहमत हैं कि आप सवाल कीजिए, सवाल पूछने में कोई दिक्कत नहीं है। आखिर 2000 के नोट में चीप होने वाली बात इसी नेशनल मीडिया ने फैलाई थी। आप सवाल कर सकते हैं, चाहे वे स्वेता सिंह हो या कोई भी देश की तमाम पत्रकार जो ऐसे प्रोपेगेंडा चलाते हैं, आप उनसे सवाल कर सकते हैं। इसमें हमको कहीं पे कोई गलती नहीं लगती है। सीमाब अख्तर ने सवाल पूछकर एकदम बढ़िया काम किया, लेकिन हमारी जो है इस बात पे है कि दरअसल ये लोग सवाल पूछने के बहाने जिस प्रकार से स्वेता सिंह एक महिला है और उस पर एक अभद्र टिप्पणी की जा रही है, अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि जितने अच्छे से स्वेता सिंह के पति उनके साथ बात नहीं करते होंगे, उनसे प्यार नहीं करते होंगे, उससे ज़्यादा प्यार से और सम्मान के साथ हमने बात की। मतलब ऐसे ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है, ऐसे ऐसे अपमानजनक और अश्लील शब्दों का, जिसका प्रयोग हम कैमरे पर नहीं कर सकते। अब दूसरी बात आपको बताते हैं कि दरअसल ये वीडियो जो है ये तमाम अपने जिहादी मानसिकता वाले लोगों के चैनलों पर भेजा था और सभी चैनल वालों को इसने कहा कि इस वीडियो को चलाइए। ये वीडियो द एक्टिविस्ट के वेदप्रकाश ने भी चलाया, ये वीडियो एक्सपोज मीडिया के vikash raj ने भी चलाया, public junction ने भी चलाया और जितने भी जिहादी मानसिकता और जातीय पत्रकारिता जो भी करते हैं, जातिगत पत्रकारिता, इन सभी लोगों ने इस वीडियो को चलाया और स्वेता सिंह पर अपमानजनक टिप्पणियां भी की। अब इसको लेकर बताया जा रहा कि स्वेता सिंह ने इन सभी लोगों को मेल पर नोटिस भेज दिया है और साफ-साफ कहा गया है कि या तो आप वीडियो डिलीट कीजिए और वीडियो डिलीट करके आप माफ़ी मांगिए, नहीं तो आप पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अब दरअसल ये सभी लोगों अब आकर के एक साथ इन लोगों ने वीडियो बनाया है और इन लोगों का आप कहना है कि उसमें vikash raj जो गंजेरी है उसके बारे में दरअसल एक चीज़ और आपको बताते चले कि नालंदा का वायरल बॉय सोनू, जिससे आप सभी लोग पूर्ण परिचित होंगे, जो कि अभी एल एन कोटा में पढ़ रहा है और जिसका वीडियो सबसे पहले मनीष कश्यप ने बनाया था और उसके बाद वायरल बॉय सोनू जो है वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से सवाल करता है और सवाल इस बात को लेकर होता है कि उसके पिता शराबी है और वो पढ़ना चाहता है, वो आईएएस बनना चाहता है, लेकिन उसके पास उतना संसाधन नहीं है। जिसके बाद ये लड़का काफ़ी वायरल हो गया था और वायरल होने के दौरान इससे काफ़ी सारे पत्रकार इससे इसका जाकर के इंटरव्यू ले रहे थे। इसी दौरान ये गंजेरी पत्रकार जिसको कहा जाता है, जिसका नाम vikash raj है, ये भी वहाँ पर पहुँचा था और दरअसल ये माइक घुसा घुसा करके उससे जो सवाल कर रहा था और उसको जो प्रताड़ित कर रहा था, उसका वीडियो आप सभी ने देखा होगा कि आजकल व्यूज के लिए कैसे तमाम काम किए जाते हैं। और वही वायरल बॉय सोनू अभी गर्मियों की छुट्टियों में घर आया हुआ है। अभी जब उससे एक पत्रकार ने सवाल किया और गंजेरी vikash raj के बारे में पूछा तो वायरल बॉय सोनू फट पड़ा और उसको vikash raj को गंजेरी वगैरह सब कुछ बोल देता है। और वायरल बॉय सोनू कहता है कि दरअसल vikash raj बहुत बड़ा गंजेरी है और वो गांजा पी करके वीडियो बनाता है, गांजा पी करके इंटरव्यू लेता है, गुंडा मवाली की तरह सवाल करता है। अब आपको बताते हैं कि ये vikash raj हो या द एक्टिविस्ट के वेदप्रकाश हो, ये लोग जातिगत रंग देने का हमेशा प्रयास करते रहते हैं और ऐसे मुद्दों पर, विवादास्पद मुद्दों पर ये लोग वीडियो बनाते हैं ताकि वीडियो वायरल हो और ज़्यादा से ज़्यादा ये लोग डॉलर कमा सके।
वहीं आपको बताते चले कि दरअसल अब स्वेता सिंह इन लोगों पर एफआईआर करने की जो धमकी दी है, जिसके बाद इन लोगों का प्राण सूख चुका है और हम वो वीडियो आपको नहीं दिखा सकते, लेकिन उसमें vikash raj expose media वाला जो गंजेरी कहा जाता है वो कह रहा है कि दरअसल अब अगर स्वेता सिंह जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं, अगर वो हम पर एफआईआर करती हैं तो हमें हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाने का पावर नहीं है, हम लोग भिखमंगे लोग हैं। और यही व्यक्ति है जो कि आकर के गांधी मैदान में कहता है कि चौरासी सवर्ण मीडिया को इसने बंद करा दिया। तो दरअसल इससे हमारा एक सवाल और भी है कि मेरा नाम prince kumar singh है और हम दो साल से वीडियो बना रहे हैं और हम गर्व से कहते हैं कि हम स्वर्ण हैं, हमने कभी जाति नहीं बताई लेकिन हम स्वर्ण हैं। और हमारे जैसे जैसे आप ये बात देख लीजिए कि अगर देश के टॉप टेन पत्रकारों में अगर नाम अगर लिया जाए तो सबसे ज़्यादा अस्सी प्रतिशत जो है सो लोग स्वर्ण है, चाहे वो स्वेता सिंह हो, चित्रा त्रिपाठी हो, अंजना ओम कश्यप हो, अभिसार शर्मा हो या फिर रवीश कुमार हो, ज़्यादातर पत्रकार जो हैं वो स्वर्ण जाति से आते हैं, चाहे सुधीर चौधरी हो, सुधीर चौधरी भी जाट हैं। वहीं आपको बताते चले कि अगर डिजिटल मीडिया की अगर बात की जाए तो डिजिटल मीडिया में भी अस्सी प्रतिशत पत्रकार जो हैं वो सब के सब स्वर्ण हैं। और ये लोग कहता है कि दरअसल चिंदी चोर टाइप का लोग है और ये लोग विवादास्पद मुद्दों पर वीडियो बनाता है। अब इन लोगों का पाला एक अच्छे व्यक्ति से पड़ चुका है, पावरफुल व्यक्ति से पड़ चुका है और अब इन लोगों को समझ में आएगा कि आखिर होता क्या है और विवादास्पद मुद्दों पर वीडियो बनाने पर क्या होता है, एक महिला का अपमान करने पर क्या होता है और एक महिला के ऊपर गंदी टिप्पणी करने का नतीजा क्या होता है। ये स्वेता सिंह अब इसको बताने वाली है। इस पर आप क्या सोचते हैं, आप अपनी अनमोल राय comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। क्या आप लोग चाहते हैं कि स्वेता सिंह इन लोगों पर कार्रवाई करे? क्या आप लोग चाहते हैं कि स्वेता सिंह इन लोगों पर एफआईआर दर्ज कराए? क्या आप लोग चाहते हैं कि वेदप्रकाश हो या एक्सपोज मीडिया वाला हो या फिर वो जिहादी मानसिकता वाला सीमाब अख्तर हो, जो कि जिहादी मानसिकता का है और हमेशा हिंदू धर्म का मजाक उड़ाता रहता है, जिसको न्यूज़ फॉर नेशन से लात मारकर बाहर निकाल दिया गया था, क्या आप चाहते हैं कि इन सभी लोगों पर कार्रवाई हो? तो अपनी अनमोल राय comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। जुड़े रहे हमारे साथ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.